तो हेलो फ्रेंड, अभी दीपावली आ रही है और दीपावली पे हर कोई पेंट करवाता है। तो अगर आप भी पेंट करवा रहे हो और अगर आपकी भी दीवार है और सीलिंग इस तरह से ख़राब हो चुकी है, यानी कि लूने की समस्या, भेज की समस्या, wall dampness and wall waterproofing आपको करना है, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी बताने वाला हूँ कि क्या कुछ प्रोसेसिंग है सारा step by step and full warranty के साथ आपको वीडियो मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। मेरा नाम है सोएब बलोच और आप देख रहे हैं Soyab colours ideas. तो सबसे पहले जो भी हमारी दीवार ख़राब है, यानी कि जहाँ जहाँ पर हमारी ज़्यादातर भेज आ रहा है या फिर वाल डेमनेस या फिर वाल पोपड़ी पड़ रही है, उसको हमें अच्छी तरह से जितना भी हो सके इतना पोपड़ा निकालना है। इसके बाद हमारे पास इस तरह का वायर ब्रश है, उसकी सहायता से जो भी ऊपर की ओर चूना हमारा लगा हुआ है उसको भी निकाल देना अच्छे से रगड़ कर, क्योंकि जब तक आप अपना प्रोसेसिंग पूरा नहीं करोगे तब तक अपना काम जो है वो अच्छे से दिखेगा नहीं और वो तीन चार महीने में वापस से पपड़ी बनकर गिर जाएगा। तो इसीलिए भी आप लोग देख सकते हो कि मैंने सारी पपड़ी एंड सारी धूल मिट्टी थी उसको हमने निकाल दिया। उसके बाद हमें उसको एक केमिकल मारना है, आप लोग देख सकते हो ये केमिकल में पानी बिल्कुल भी नहीं पड़ता और ये केमिकल कौन सा है ये भी मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। ये एशियन पेंट कंपनी का स्मार्ट केयर, आप लोग देख सकते हो एशियन पेंट कंपनी का smart care hydro block chemical है ये, आप लोग देख सकते हो। ये साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये का पर लीटर आएगा और इसके आपको कितने कोट लगाने हैं, आपको पहले सबसे पहले ये बता देता हूँ, इसमें पानी बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। जो भी हमारा ख़राब एरिया है वहाँ पर हमें इसको अप्लाई करना है और अप्लाई कितना कोट करना है, हमें इसको दो कोट अप्लाई करना है, सिंगल कोट अप्लाई नहीं करना है और पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। जो कुछ मैंने आपको प्रोसेसिंग पहले बताया, बिल्कुल आपको पपड़ी सारी निकाल देनी है। उसके बाद आपको वायर ब्रश से अच्छे से जो भी ऊपर चूना लगा है उसको भी सब निकाल देना है। कहीं भी कुछ भी कुछ प्रकार का कोई भी ख़राब चीज़ उस पर दीवार पर नहीं रहना चाहिए। तो आपकी ये जो है तीन साल का, तीन से पाँच साल तक आराम से चल जाएगा। कंपनी भी तीन साल के में वारंटी इस पर दे रही है। मेरी गारंटी आपको तीन से पाँच साल तक कुछ भी नहीं होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इस पर दो कोट लगा दिया है। एक कोट लगाने के बाद कम से कम हमें चार से पाँच घंटा छोड़ देना है, यानी कि एक कोट आप आज लगाओ और दूसरा कोट कल लगाओ तो बहुत ही बेहतर है। आप लोग देख सकते हो कहीं पर भी बिल्कुल भी चूना नहीं है, कुछ नहीं है। अब इस पर हम लोग क्या अप्लाई करेंगे। और हाँ दोस्तों, मैं हूँ गुजरात के राजकोट शहर से। अगर आप लोगों को मुझसे काम करवाना तो माय वर्क है ओनली गुजरात राजकोट शहर में ही वर्क है। मैं बहुत ज़्यादा बाहर वर्क करने के लिए नहीं जाता हूँ। और आप लोगों को कुछ भी इससे बारे में मुझे पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अब बारी है इस पर हमें पुट्टी अप्लाई करने की, तो आप कोई भी कंपनी की पुट्टी ले सकते हो। जेके wall putty है, बिरला wall putty, Asian paint है, इंडिगो कंपनी के, कोई भी अच्छी कंपनी की आप पुट्टी लेकर उस पर आपको दो कोट अप्लाई करना है। फर्स्ट कोट अप्लाई करने के बाद कम से कम हमें तीन से चार घंटा छोड़ देना है। इसके बाद दूसरा कोट अप्लाई करना है। तो अभी मैं आप लोगों को ये हम लोग पुट्टी लगा रहे हैं। इसके बाद फाइनल लुक अभी आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ कि कितना खूबसूरत तरीके से हमारी दीवार बन चुकी है। तो अभी आप लोग देख सकते हो ये हमारा वही पुराना रूम है जिस पर अभी हम लोग काम कर रहे थे। इस पर हमने दो कोट wall putty का किया है, अभी सिर्फ प्राइमर और कलर नहीं लगा हुआ है। आप लोग देख सकते हो कि कितना खूबसूरत तरीके से एकदम वाइट हो चुका है। अभी आप लोग देख सकते हो कि आपको सामने दीवार से पता चल जाएगा कि हमने इस पर अभी पेंट नहीं किया है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करना है। अभी इसके ऊपर आप चाहे प्राइमर करो, चाहे paint karo, चाहे जो भी आपकी मर्जी हो कलर करो, या फिर ऐसे भी रखो तो भी दीवार खूबसूरत लगेगी। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।